नमस्कार, स्वागत है आपका India Ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और प्रज्ञा, और आज आपके सामने तीन मुद्दे हैं। मुद्दा नंबर एक जिसकी हम चर्चा करने जा रहे हैं, एक गालिबाज सांसद को भारतीय जनता पार्टी ने इनामित किया। दूसरी तरफ दिल्ली में एक मुस्लिम को सिर्फ इसलिए कि उसने प्रसाद लिया था, भीड़ ने मौत के घाट उतार दिया। यह समाज के बारे में क्या बतला रहा है? मुद्दा नंबर दो, BJP के पास Rajasthan और Madhya Pradesh में चुनावी कैंपेनिंग का वक्त है, मगर Manipur जहां हालात बद से बदतर हो रहे हैं, उस पर पूरी तरह से खामोश है प्रधानमंत्री Narendra Modi. और मुद्दा नंबर तीन, Ujjain की वो तस्वीर जिसमें एक बारह साल की मासूम दर दर भटक रही थी, वो समाज, सरकार और मीडिया को कर रहा है शर्मसार। मगर हम शुरुआत करना चाहेंगे सबसे बड़ी खबर के साथ। कहने को ये दो खबरें हैं, मगर एक ही सिक्के की दो पहलू। और वो खबर क्या है दोस्तों? वो खबर यह है कि एक तरफ गालिबाज सांसद Ramesh Bidhuri, जिन्होंने कुंवर दानिश अली जो कि बीएसपी के सांसद हैं, उन्हें गाली दी, अपशब्दों का इस्तेमाल किया, उन पर कार्रवाई अब तक नहीं हुई, ना LokSabha अध्यक्ष द्वारा ना भाजपा अध्यक्ष द्वारा। मगर अब उन्हें इनामित किया गया है क्योंकि अब वो Rajasthan जा रहे हैं गुज्जर वोट्स को साधने। कितने शर्म की बात है ना। और दूसरी तरफ आपने देखा होगा दिल्ली के एक धर्म स्थल में एक मुसलमान को बांधा गया, बेरहमी से पीटा गया और उसे मौत के घाट उतार दिया गया। क्यों? वो सिर्फ प्रसाद के तौर पर एक केला खा रहा था। कहीं ना कहीं जो उसके साथ हुआ ना, वो एक रिफ्लेक्शन है जो बात Ramesh Bidhuri ने खुलेआम संसद में कही। क्या इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगी भाषा।
अभिसार, एक बात साफ है कि Ramesh Bidhuri नए पोस्टर बॉय हैं भाजपा के, ठीक उसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए जिसका अनुराग ठाकुर एक जमाने में करते थे, गोली मारो का नारा सड़क पे लगाते थे नई संसद में। और देखिए जमीन पर तुरंत दिल्ली में, देश की राजधानी में जो हत्या होती है, जो लिंचिंग होती है, इसका कनेक्ट है। ये नफरत नई संसद से लेकर जमीन तक भाजपा को वोट बैंक के दूसरे आधार पर ले जा रही है और ये नफरत का दामन वो लगातार थामे हुए हैं, इसे ही आगे बढ़ाते हुए अपनी पॉलिटिकल लाइन तय कर रहे हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भारतीय जनता पार्टी का यहां अंदाजे बयां स्पष्ट है। जो पीड़ित है उसे ही अत्याचारी बताओ, उसे ही शर्मसार करो। कुंवर दानिश अली के मामले में भी आपको याद है, भाजपा ने जो प्रचार शुरू किया कि उन्होंने प्रधानमंत्री को नीच बताया बगैर किसी प्रमाण के, और इसी का असर आपको जमीन पर दिखाई देता है, जहां एक धार्मिक स्थल में एक व्यक्ति शायद भूख के मारे कुछ खा रहा था, मगर भीड़ इतनी निर्दयी, इतनी बेरहम हो गई कि उसे मार डाला और फिर यह कहने लगा कि हमारी कोई गलती नहीं है। यह समाज के लिए शर्म की बात है।
प्रज्ञा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, सीधी सीधी बात है कि RameshBidhuri भीड़ तंत्र को बढ़ावा दे रहे हैं, उनको शायद यही काम उनकी पार्टी ने दिया है। इसीलिए हम पाते हैं कि भीड़ तंत्र को बढ़ावा अब मिलता है संसद में और ज़मीन पे हम उसका असर देखते हैं। एक असहाय बच्चे को जो कि मानसिक तौर पे कमज़ोर था उसको मार दिया जाता है।
शुक्रिया प्रज्ञा। विडंबना है यहां पर भाषा। प्रधानमंत्री Narendra Modi अपने यूट्यूब के सब्सक्राइबर्स के लिए अपील कर सकते हैं। वहीदा रहमान को दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिलता है, उसके लिए ट्वीट कर सकते हैं। एक शब्द नहीं है, मगर मुझे लगता है इसकी थ्योरी दूसरी है। मुझे लगता है कि ये जो तमाम चीजें, खासकर जिस तरह से इनामित किया गया है Bidhuri को, मुझे लगता है कि जब दिल्ली के उस मंदिर में या उस धार्मिक स्थल में घटनाएं होती हैं तो उसमें भाजपा की वैचारिक रजामंदी है, तभी प्रधानमंत्री खामोश रहते हैं, तभी ये घटनाएं जो एक के बाद एक होती रहती हैं।
जी, और देखिए RameshBidhuri नया टेस्ट केस इसलिए हैं क्योंकि नई संसद है अभिसार, संगोल युग है, राजदंड है। इस राजदंड में एक नियम बनता है कि आप मुसलमानों को संसद के भीतर खड़े होकर अपशब्द कहेंगे और आपका कुछ नहीं होगा। एक सांसद, एक मंत्री, प्रधानमंत्री जो हर बात पे ट्वीट करते हैं, कुछ नहीं करते, करते हैं वे करते ये हैं कि उनको कमान देते हैं कि आप जाइए Rajasthan, मुसलमानों के खिलाफ आपने यहां नफरत बोई बोली और उसके बाद आप जाके वहां पर उसका पॉलिटिकल माइलेज लीजिए। तो मुझे लगता है ये जो लिंचिंग क्राउड पैदा की है भारतीय जनता पार्टी ने 2014 के बाद से 2023 में अभी हम हैं अभिसार, इसका एक सीधा सीधा कनेक्ट है।
हम्म। हम्म।
एक मंत्री जो हमारे पेशे से जुड़े हुए मंत्री हैं अनुराग ठाकुर जी, उनके बारे में भी हमने देखा था किस तरह से नारे लग रहे थे, गोली मारो, वो भी मुसलमानों के खिलाफ थे।
हम्म। हम्म।
ध्यान दीजिए।
हम्म हम्म हम्म।
तो आप देखिए कि ये जो एक लैडर है कि आप लगातार चढ़ते हैं, कपिल मिश्रा दिल्ली भाजपा के कमान संभालते हैं,
जिस व्यक्ति ने लगभग दिल्ली के दंगे भड़काए थे,
पूरे उनके सारी चीजें सामने थी। तो ये मुझे लगता है कि Rajasthan का चुनाव इसी तरह के लोगों के हवाले करके वो मैसेज दे रहे हैं कि आप संसद के भीतर बोला, बहुत अच्छी बात है Bidhuri जी, लीजिए आपके लिए मैदान खोल दिया है, जाके सरेआम नफरत फैलाइए।
बिल्कुल। हम्म हम्म। मुझे लगता है प्रज्ञा, यहां पर आप वोटर को अपमानित कर रहे हैं। देखिए ना, नड्डा साहब ने कारण बताओ नोटिस भेजा, क्या हुआ कुछ नहीं जानते।
बिल्कुल।
सबसे शॉकिंग बात, वो OmBirla जो बात बात पर विपक्ष को टारगेट करते थे, आपने Rahul Gandhi के भाषण को सत्रह जगह से नोचा था क्योंकि अडानी का जिक्र था।
जी।
मैं यहां पर यह कहना चाहता हूं कि बार-बार ऐसे लोगों को भाजपा की व्यवस्था में इनामित, इनाम किया जाता है, इनाम दिया जाता है। मगर सबसे बड़ी बात, आप एक व्यक्ति को टोंक भेज देते हैं यह सोचकर कि इनके इस नए जो अवतार से हमें गुज्जर वोट्स मिलेंगे।
जी।
आप कहीं ना कहीं एक मेहनत कश कौम को बदनाम कर रहे हैं सोचकर कि उस गालीबाज सोच की वजह से आपको इनामित किया जाएगा।
बिल्कुल अभिसार, और यहाँ पे एक बहुत ज़रूरी बात ये भी है कि लोगों ने कहा है, गुर्जर समाज के लोगों की तरफ से आवाज़ आई है कि भाई हम सत्य का साथ देंगे, हम इन चीज़ों का साथ नहीं देंगे जो गलत हैं।
हम्म
लेकिन जो ओबीसी समाज है उसको रेडिकलाइज करने की कोशिश लगातार भाजपा ने करी है। ये रेडिकलाइजेशन से बचने का एक ही तरीका है, इसको अपोज किया जाए। हमें ये याद दिलाना पड़ेगा अपने दर्शकों को कि भाजपा का सपना ही है हिंदू राष्ट्र, जो गैर संवैधानिक है, जिसको अचीव करने के लिए उनको इलीगल काम करने पड़ेंगे, जो कि Bidhuri जी ने किया है संसद में।
हम्म हम्म
और यही इलीगल हरकतें आज हम देखते हैं उसी भीड़ के हवाले एक इंसान आ जाता है, वो ये नहीं सोचते हैं कि और भी कई कदम उठा सकते हैं, आप किसी को मना कर सकते हैं कि यहाँ ना आए, सीधा मार पिटाई, सीधा मार पिटाई, ये
हम्म मौत के घाट उतार देना इस तरह से। हाँ
और खुद ही वीडियो बनाना।
इंकरेजमेंट जी।
हाँ
और पहले भी ऐसी हरकतें हुई हैं, बल्कि मंदिर में दो ही तीन साल पहले आसिफ की हत्या हुई थी, तब के तब आ, मंदिर के जो पुजारी थे उन्होंने कहा था कि भाई देखिए वीडियो ना बनाएं।
हम्म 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 हम्म
तो ये जो एक इनसेंसिटिविटी फैल रही है वो इसीलिए फैल रही है क्योंकि उनका सपना ही गैर संवैधानिक है।
बिल्कुल।
जी।
भाषा, मगर मुझे लगता है कि यहाँ पर एक आम हिंदू को खड़े होकर कहना होगा कि नॉट इन माय नेम, क्योंकि देखिए ये सब क्यों हो रहा है?
हम्म।
ये सब इसलिए हो रहा है कि एक व्यक्ति मंदिर गया है, भाई मंदिर या एक धार्मिक स्थल का क्या काम है?
हम्म।
जो बीमार है, जो भूखा है, उसे राहत पहुंचाना, आपने उसे मौत के घाट उतार दिया।
अरे और गणपति बप्पा और गणपति गणपति की पूजा है है ना?
बिल्कुल, मैं मैं यहाँ पर यह पूछ बोल रहा हूँ कि कहीं ना कहीं इस देश के सभ्य समाज को उठना पड़ेगा, भाई मेरे नाम पर यह दंगाई हिंदू नहीं है, मैं दंगाई नहीं हूँ, ये चेतना आम हिंदू की तरफ से होनी पड़ेगी, तभी इसका समाधान है।
जी। और देख और देखिए मुझे लगता है कि समाज में जिस तरह की नफरत फैला दी अभिसार, वो डराने वाली है। मैं सोच रही थी कि चलिए पाँच लोग हैं जो मार रहे हैं, भीड़ देखिए उस वीडियो में,
हम्म
जी।
इतने लोग हैं जो एक व्यक्ति बोलता कि इसको आप छोड़ दीजिए, हमारे गणपति के नाम पे ना कीजिए।
हम्म
मैं तो कल वहीं से गुजर रही थी, उसी इलाके में गई हुई थी, और मेरा बहुत मन हो रहा था कि मैं जाके उन लोगों से पूछूँ कि कल आपने गणपति के नाम पे मारा, आज गणपति का आप विसर्जन करने जा रहे हैं, किस तरह से आप गणपति की मूर्ति को उठा रहे हैं, क्योंकि ये तो अधर्म किया आपने।
हम्म
भाई हिंदू किसी भी धर्म के हिसाब से किसी की व्यक्ति की हत्या अधर्म का काम है ना, तो अधर्म का काम आप वहीं पंडाल के बाहर बिजली के पुल से बाँध के करते हैं।
हम्म
लेकिन मैं जो बार बार कह रही हूं अभिसार, ये पॉलिटिकल मैसेज है।
हम्म
जब देश की नई संसद, जिसके बारे में भव्य दिव्य आयोजन है, वहाँ खड़े होकर इस देश का, इस दिल्ली का ही एक सांसद, पहली बार सांसद नहीं है, तीन बार विधायक रह चुके हैं, दूसरी बार सांसद हैं, वो खुले आम अपने ही एक दूसरे सांसद को इतनी घिनौनी गालियाँ देते हैं, कोई उनको रोकता नहीं है, पीछे हर्षवर्धन जी हँसते रहते हैं जो मंत्री हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो ये जो सार जी हाँ हाँ रविशंकर प्रसाद, तो ये दोनों लोग हंस रहे हैं, यानी ये इंजॉयमेंट है कि आप एक मुसलमान सांसद को जलील होता हुआ देख रहे हैं और आप इंजॉय कर रहे हैं।
नहीं, माननीय इस्तीफा प्रसाद को भूल गई आप, रविशंकर प्रसाद। हम्म। हम्म।
मुझे लगा बिल्कुल वही भीड़ है जो देख रही है कि एक मुसलमान को मार रहे हैं और आप इंजॉय कर रहे हैं।
हम्म।
ये जो इंजॉयमेंट है मुसलमानों के विलिफिकेशन का, ये बहुत डरावना है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है आप सही कह रहे हैं कि हिंदू समाज अगर नहीं उठा तो, क्योंकि ये भीड़ रुकती नहीं है यहाँ पर, ये भीड़ हर जगह पहुँचती है इसी तरह से।
हम्म हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल। और प्रज्ञा, मैं अक्सर अपने शोज में भी ये कहता हूँ कि आज की तारीख में जिस तरह से मुसलमानों को टारगेट किया जाता है, आप देखिए किस तरह का प्रोपेगेंडा चलता है। एक तरफ उन्हें यह बतलाया जाता है कि साहब अगर हम सत्ता में नहीं रहे तो मुगलों का राज हो जाएगा, अब पता नहीं किन कब्रों से बादशाह अकबर बाहर निकलेंगे और इन पर राज करने लगेंगे।
जी।
और दूसरी तरफ ये घटनाएँ लगातार होती हैं। आप देखिए इनकी डाइकोटमी देखिए इनके प्रोपेगेंडा की, एक तरफ तो डराए और दूसरी तरफ अत्याचार भी हो रहा है और इनका जो कोर वोट बैंक है उसे हजम भी कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। अभिसार, देखिए इस पूरे वाक्य से हम दो चीज़ें सीख सकते हैं कि जो रेडिकलाइजेशन है, किसी भी समाज में रेडिकलाइजेशन जब फैलता है किसी भी धर्म में, तो वो इलीगल, उसकी प्रक्रिया ही समाज के लिए बहुत गलत होती है, उसको हमें रोकना पड़ेगा।
हम्म।
दूसरी चीज़ ये कि भाजपा की जो politics है उसमें जाति और धर्म दोनों एक साथ कैसे चल रहे हैं, दोनों पहिए कैसे आगे बढ़ रहे हैं और किसका नुकसान हो रहा है, ये भी हमें ध्यानपूर्वक देखना चाहिए, लोगों को भी समझना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। तो चलिए अब हम रुख करते हैं आज के दूसरे बड़े मुद्दे का, Manipur. Manipur पर प्रधानमंत्री की खामोशी बहुत शॉकिंग है। और आप जानते हैं इंडियन एयरफोर्स के विमान पर जेपी नड्डा और अमित शाह Rajasthan उतरते हैं। हालाँकि उसी में ढेरों सवाल थे कि भाई इंडियन एयरफोर्स के विमान में नड्डा साहब क्या कर रहे थे जो मंत्री भी नहीं थे। आप Rajasthan जा सकते हैं, Manipur नहीं उतर सकते, जहाँ आपके अपने मुख्यमंत्री जो हैं उनके घर पर हमला हो रहा है और प्रधानमंत्री की चुप्पी बनी हुई है। सबसे शॉकिंग बात, उन दो बच्चों को मौत के घाट उतार दिया जाता है, मगर मजाल है कि महिला और बाल विकास कल्याण मंत्री कुछ कहें। Manipur एक आईना है भाजपा सरकार को कि किस तरह से डबल इंजन सरकार एक पूरी नाकामी है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगी प्रज्ञा।
अभिसार, यहाँ भी बहुत ही स्पष्ट है कि ये रणनीति के तौर पे मैं इसको देखती हूँ। Manipur पे चुप्पी जब प्रधानमंत्री चाहते हैं, वो कहते हैं जो उनके मन में आता है वो कहते हैं, और कई बार वो ऐसी चीज़ें भी कह जाते हैं जिन पे बहुत कंट्रोवर्सी होती है। यहाँ पे जब दो समुदायों के बीच में एक पूरे प्रदेश में इतनी लड़ाई चल रही है साढ़े चार महीनों से, तो प्रधानमंत्री की चुप्पी को हम और किस रूप से देख सकते हैं? ये साफ तौर पे रणनीति है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, एक बात साफ है, Modi जी चुनाव चुनाव चुनाव, vote vote vote, light camera action, इन तीनों के बिना कहीं ना जाते हैं ना कहीं बोलते हैं। और चूंकि Manipur में अभी चुनाव नहीं है और Manipur की सरकार जिस तरह से काम कर रही है उसका पूरा प्रश्रय उन्होंने दे रखा है, लिहाजा वे चुप थे, चुप हैं और चुप रहेंगे, क्योंकि उनकी जवाबदेही ना Manipur की जनता की तरफ है ना ही लोकतंत्र की तरफ। और मैं एक बात साफ देख रही हूं कि Manipur कश्मीर की तर्ज पर आगे बढ़ रहा है, जहां कंप्लीट अपैथी है, कंप्लीट कट ऑफ है। लगता ही नहीं कि वह भारत का ही एक राज्य है जिसकी चिंता Modi जी को करनी है बतौर प्रधानमंत्री। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
प्रधानमंत्री Narendra Modi इसमें कटघरे में हैं, क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा एक अन्य मुद्दे पर यूट्यूब के लिए सब्सक्राइबर्स की अपील कर सकते हैं, मगर एक सिंपल सी अपील Manipur को लेकर नहीं कर सकते। मगर कटघरे में सही मायने में देश के गृह मंत्री हैं। आप देखिए, दिल्ली दंगे नदारद, कश्मीर में हालत खराब होते हैं नदारद, और यहां नॉर्थ ईस्ट में इस तरह से पूरी तरह से जो आप गायब हैं, यह अपने आप में बहुत ज्यादा शॉकिंग है। आ, मैं आपसे ये समझना चाहता हूं कि Manipur में जो हालात बदतर हो रहे हैं, आपको बुनियादी चीज करनी चाहिए, आपको कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करने चाहिए। चलिए, आपको आईएएफ के विमान में Rajasthan जाना है तो चलिए उसी आईएएफ के विमान में विपक्ष के एक गठबंधन को, एक, एक डेलीगेशन को ले जाइए, एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर कीजिए। मगर वो बुनियादी चीजें भी नहीं हो रही हैं, जनता से संवाद कायम नहीं हो रहा। भाषा, इसका अर्थ साफ है कि कहीं ना कहीं रजामंदी है भाजपा की वो सोच, बहुमत बनाम माइनॉरिटी के बीच का संघर्ष जिसमें नुकसान सबको है, मगर इन्हें लगता है कि वोटों का फायदा है।
फायदा उनको है। और मैं देखिए दूसरी बात जो बहुत साफ दिखाई दे रही है Manipur में, जो प्रयोग है, जो आपने बिल्कुल सही कहा अभिसार, मेजॉरिटी वर्सेस माइनॉरिटी का जो पूरा का पूरा कॉन्फ्लिक्ट है, यहां पर हम सब जानते हैं कि मैतेई मेजॉरिटी हैं, कुकी और बाकी जो ट्राइबल समुदाय है वह माइनॉरिटी है। और पूरा जो माहौल बनाया गया है, और देखिए तीन मई से जल रहा है, तीन मई, आज हम बात कर रहे हैं, सितंबर खत्म हो रहा है।
हम्म हम्म
यानी आप एक माहौल देखिए कि एक राज्य जल रहा है। पहली चीज, ना उन्होंने मुख्यमंत्री को जिम्मेदार ठहराया, ना मुख्यमंत्री को हटाया, जो दोनों ही समाज की मांग है, मैतेई की भी और कुकी की भी, कि we don't have any trust on this government, इस मुख्यमंत्री को हटाइए।
हम्म हम्म
लेकिन आप नहीं हटाते। वजह, क्योंकि आप चाहते हैं पूरी देश में ये मैसेज भेजना कि जिस तरह से हिंदुओं को मुसलमानों से डराकर और उग्र बनाया जा रहा है, वहां पर मैतेई को कुकी और बाकी समाज से डराकर और उग्र बनाया जा रहा है।
बिल्कुल।
और दूसरी बात, कितनी शर्म की बात है कि आप सदन का दूसरा सत्र कर देते हैं, स्पेशल सत्र कर देते हैं, लेकिन आपकी टीम Manipur नहीं पहुंचती। मुझे लगता है कि ये इससे बड़ा शर्मनाक और क्या इंसिडेंट होगा।
हम्म।
कश्मीर को जैसे आप भूल चुके थे वैसे ही यहाँ पर आप देखिए Manipur जल रहा है, जलने दो, लोग राहत शिविर में है, रहने दो।
हम्म।
उसमें कर क्या रहे हैं हम और आप और पत्रकार बिरादरी जो जाती है वहां पर, हमारे ऊपर केस हो जाते हैं।
हम्म। उन पर एफआईआर होते हैं।
और जो विपक्षी दल जाते हैं, भाई Rahul Gandhi सबसे पहले गए, तब आपने उनके ऊपर Smriti Irani जी का आप नाम ले रहे थे, याद करिए Smriti Irani लगातार बोलने लगी कि Manipur Rahul Gandhi की वजह से जल रहा है।
हम्म। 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 और Smriti बिल्कुल, और Smriti Irani जी को कायदे से उन दो बच्चों को जिन्हें कुकी उग्रवादियों ने मौत के घाट उतार दिया, आपको कुछ कहना चाहिए था, पूरी तरह से खामोश थे।
तो ये जो माहौल है
आप देखिए सरकारी तंत्र, मंत्री जिनकी ज़िम्मेदारी है, पूरी तरह से खामोश रहते हैं। वो आपको तस्वीर हैरत में डालती होगी कि देखिए किस तरह से Rajasthan में आप आईएएफ के विमान में उतर गए, गृह मंत्री को किसने रोका कि आप कुछ कदम उठाइए Manipur में, मगर देखिए पूरी तरह से खामोशी है। ये किस्म का डिस्टोपियन वर्ल्ड चल रहा है साहब कि आप चुप रहते हैं, आप कुछ नहीं बोलते हैं क्योंकि आप जानते हैं आपको कोई कटघरे में खड़ा नहीं करेगा। इस मंच पर हम उनसे सवाल करेंगे, मगर बाकी जगह पर विपक्ष पर दोष मढ़ा जाएगा, इतिहास का सहारा लेके कांग्रेस पर हमला किया जाएगा, वो भी झूठ के जरिए।
अभिसार, बिल्कुल, इसमें दो चीज़ें फिर मुझे कहना लगता है कि ज़रूरी है। एक तो वोटिंग, क्योंकि जो समाज है उन्होंने भी भाजपा को वोट दिया, भर भर के दिया, और उसकी अब हम लिमिट्स देख रहे हैं कि जब भाजपा चाहे, जब सत्ता में जो भी पार्टी है वो चाहे, वो लोगों को ऐसे बांट सकती है इस तरह से कि वो कभी जुड़ ना पाए, ऐसा उनको लगता है कि हम फिर कभी इकट्ठा होंगे भी नहीं।
हम्म हम्म
दूसरी चीज़ ये है अभिसार कि यहाँ आर्म्ड ग्रुप्स हैं, ये सरकार जानती है, होम मिनिस्ट्री जानती है, तो आपने जो खुला छोड़ रखा है लोगों को, ये रिस्क आप क्यों उठा रहे हैं? आफ्टर ऑल जो पूरा नॉर्थ ईस्ट रीजन है उस पे भी इन चीज़ों का असर पड़ ही रहा है। हम देख रहे हैं मिजोरम और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में,
हम्म। यह अप्रत्याशित है कि
म्यांमार को लेकर,
बिल्कुल
दो राज्यों की पुलिस एक दूसरे की जान की दुश्मन बन जाती है।
बिल्कुल।
असम पुलिस को दूसरे मिजोरम की पुलिस जो है वो मार देती है।
जी सोचिए।
मतलब यह पता चल रहा है भारतीय जनता पार्टी की जो आउटरीच है नॉर्थ ईस्ट का। और सबसे शॉकिंग बात, अजीत डोभाल देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पूरी तरह से खामोश हैं, जिन्हें James Bond, James Bond, James Bond आप बताते हो, हर जगह उनकी नाकामी दिखाई देती है।
और देखिए अभी सर नहीं अभी सर मैं कह रही हूं कि आपने गृह मंत्री जी का नाम लिया, अभी जो स्पेशल सेशन था उसमें पिछले सेशन में भी अमित शाह जी ने कहा कि Modi जी की तारीफ ये है और हिम्मत ये है कि उन्होंने यूक्रेन युद्ध रुकवा दिया।
हम्म हाँ।
झूठ था, लेकिन दोबारा उसको दोहराया गया।
नहीं, वो तो बार बार दोहराते हैं लोग, सब दोहराते हैं।
हाँ, लेकिन लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ अमित शाह जी, बहुत अच्छी बात है, हम आपका झूठ मान लेते हैं, आप Manipur की जो वायलेंस है, क्योंकि वहां तो आपके अपने लोग हैं, ये यूक्रेन की धरती नहीं है, ये Manipur की धरती है जो भारत का हिस्सा है।
हम्म हम्म।
यहां पर भी Modi जी से कहिए ना कि जाएं और रुकवा दें
नहीं, क्या बात करें, वो विश्व गुरु है ना, उनका काम सिर्फ वर्ल्ड politics में है।
वर्ल्ड politics. तो मैं कह रही हूँ ये देखिए कि ये एक सवाल, और आप मीडिया की बात कर रहे हैं, मीडिया के लिए तो एग्जिस्ट ही नहीं करता।
हाँ हम्म हम्म
Manipur पे खबर आप देखिए कि कितने मेन स्ट्रीम मीडिया, जो कॉर्पोरेट मीडिया है, कितने लोगों ने अपने रिपोर्टर भेजे। अगर किसी और राज्य में ऐसी स्थिति होती अभिसार तो हाहाकार मच गया होता, गुंडा राज आ गया होता, जंगल राज आ गया होता। Manipur जला जा रहा है और हम सारे लोकतंत्र के जितने खंबे हैं, इंक्लूडिंग जो न्यायपालिका है, वो खामोश है, सोच रही है कि अपने आप लड़ वड़ के जब शांत हो जाएगा तब कुछ काम आ, किया जाएगा, जो बहुत दुखद है।
बिल्कुल।
भाषा अनुसार इसमें एक और चीज़ है कि हमें याद करना पड़ेगा कि कुकी और मैतेई समाज नॉर्थ ईस्ट के सारे स्टेट्स के सारे लोग अभी तक तो एक साथ रह रहे थे, तो अब अचानक उनमें ऐसा क्या हो गया कि वो एक साथ एक दूसरे की शक्ल नहीं देखना चाह रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और दूसरा ये कि अभी तक क्या प्रयास किए गए हैं इन लोगों की जो आपसी सुलझाव के लिए, क्या अभी तक तो हमें कुछ नहीं पता कि कुछ कदम उठाए गए हैं जो ठोस हों।
बिल्कुल। हम्म।
तो अभी तक बल्कि ये भी एक शॉकिंग चीज़ है कि कैंप में डॉक्टरों की टीम तक नहीं जा पाई है, तो लोग जितना परेशान होंगे उतना लड़ेंगे, शायद ये भी रणनीति है।
हम्म। हम हम बिल्कुल प्रज्ञा, और हम ये ना भूलें कि खुद भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने कही है, उनके एक विधायक ने बात कही है कि ये जो हालात हैं वो सरकार की वजह से, यानी कि खुलेआम सरकार ही बढ़ावा दे रही है। क्योंकि आपको याद होगा जब उन दो कुकी महिलाओं को नेकेड परेड करवाया जा रहा था तो यह बताया जा रहा था कि पुलिस साथ ही उन लोगों के, और हर जगह पर इसी तरह से पुलिस जो है वो दंगाइयों का साथ देती है। तो ऐसे में हालात सामान्य होने की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? अब हम रुख करना चाहेंगे अपने तीसरे मुद्दे का, जो बाकी शर्मसार करती है। और जब यह घटना हुई थी तो 24 घंटे तक मैं उसके बारे में कुछ कहने की स्थिति में नहीं था। मुद्दा था Ujjain में 12 साल की एक बच्ची जिसके साथ दुष्कर्म होता है और वीडियो वायरल होता है, वो दर दर भटकती है, कोई उसकी मदद नहीं करता। एक तस्वीर यह भी आती है कि एक व्यक्ति दरवाजे पे खड़ा है, उसे देख रहा है, वो गिड़गिड़ा रही है, उसकी कोई मदद नहीं कर रहा है। देश की महिला और बाल विकास कल्याण मंत्री खामोश, राष्ट्रीय महिला आयोग खामोश, सरकार, समाज, मीडिया को शर्मसार करने वाली एक और घटना। क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगी प्रज्ञा।
अभिसार, मुझे तो लगता है कि जो 33 प्रतिशत आरक्षण मिला है महिलाओं को, तो एक सवाल पैदा होता है, क्या ये कम उम्र की बालिका सपना देख सकती है कि एक दिन वो विधानसभा या LokSabha में आएगी? ये दोनों चीज़ें एक साथ इस देश में बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। ये सवाल सब, सरकार के लिए भी है और हमें भी अपने आप से पूछना चाहिए कि जब हम वाहवाही करते हैं किसी भी कदम की, तो दूसरे पहलू भी देख लेने चाहिए एक बार कि महिलाओं की, लड़कियों की स्थिति असल में क्या है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, एक बात बहुत साफ है कि इस बर्बर दिल दुखाने वाली घटना जब हमारे सामने आती है और उस पर पूरा का पूरा पॉलिटिकल सिस्टम चुप रहता है, शिवराज सिंह चुप, उनका पूरा मंत्रिमंडल चुप, द्रौपदी मुर्मू जो वहां पर बगल में इंदौर में है वह चुप, और हमारे प्रिय प्रधानमंत्री जो बात बात पे ट्वीट करते हैं इस पर चुप। उससे लगता है कि जो ये आठ किलोमीटर ये बच्ची दौड़ी, जो घरों में लोग बैठे थे, दरअसल वो इस चुप वाले पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा हैं। और यही सबसे बड़ा खतरा है अभिसार कि ये जो चुप्पी है, जो शर्मनाक आपराधिक चुप्पी उन तमाम लोगों के घरों में थी, मुझे लगता है उन तमाम घरों की बेटियां बहनें सब असुरक्षित हैं, क्योंकि वह एक बच्ची के मदद के लिए बाहर नहीं आ पाए, एक कपड़ा नहीं दे पाए। मुझे तो शर्म आती है सोच के कि महाकाल की नगरी में किस तरह के लोग बसते हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि यकीनन ये अपने आप में एक बहुत बड़ी विडंबना है कि ये सब एक धर्म नगरी में हुआ। हालांकि हम ये भी ना भूलें कि उस लड़की को कपड़ा भी एक पंडित, एक पुरोहित ने दिया था। आ, मगर शॉकिंग ये है कि इस मुद्दे पर कोई भी मीडिया की पापा की परी जो है वो डिबेट नहीं कर रही हैं। Smriti Irani जी, जिनका एकमात्र काम है Rahul Gandhi को ट्रोल करना, मगर इस पर खामोश हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग खामोश है। इससे ज्यादा शर्मसार करने वाली बात आखिर क्या हो सकती है? Smriti Irani पूरी तरह से खामोश। और देखिए, आप जानते हैं सबसे शॉकिंग क्या थी? मुझे याद है उस दिन वो बात कर रही थी कि भाई अमेठी के संजय गांधी अस्पताल में एक महिला की मौत हुई और कांग्रेस जो है वो दोषियों को बचाने की कोशिश कर रही है। मतलब ये सोचिए, सोच क्या है, सरकार आपकी, पुलिस आपकी, और आप इतने ऑब्सेस्ड हैं गांधी परिवार से, उसकी बात कर रहे हैं, और आपके हाँ हाँ, और हाँ सांसद आप, और और उस लड़की के बारे में, क्योंकि देखिए ये एक ऐसी खबर है जिसने पूरे समाज को झकझोर दिया और वो तस्वीर हमारे सामने थी, मगर मजाल ये महिला कुछ कह पाए।
जी। सांसद आप, सांसद आप, सांसद आप, जी। जी, और वो देखिए वो कैसे कहेंगी, आपने उनका Twitter हैंडल देखा कि क्या-क्या किया।
हम्म
मैंने उसी दिन जाकर शिवराज जी को देखा, वो रानी दुर्गावती की बावन फीट ऊंची मूर्ति बनाने की बात उसी दिन कर रहे हैं जिस दिन ये बच्ची वहां पर घूम रही है।
हम्म
तो ये और आ, Modi जी तो आप जानते हैं नारी शक्ति वंदन पर अपना अभिनंदन करा रहे हैं, उसी दिन हो रहा है, सब कुछ उसी दिन हो रहा है और ये खबरें हमारे सामने आ रही हैं।
हम्म हम्म
इससे एक बात साफ हो जाती है अभिसार कि ये तमाम लोग जो पॉलिटिकल क्लास है हमारा, इन्हें महिलाओं से, बच्चियों से रत्ती भर, रत्ती भर कोई सहानुभूति, प्रेम या इनको इंसान समझने के लायक भी नहीं समझते हैं।
हम्म हम्म
क्योंकि आप याद करिए Manipur, Manipur का आपने जिक्र किया जब नेकेड परेड है, ये सारे लोग जिनका नाम आप ले रहे हैं, मैं ले रही हूं, प्रज्ञा ले रही है, सब चुप, कोई नहीं बोलता है।
हम्म हम्म
यानी ये सारा का सारा जो हिसाब है, और इसने समाज को, मुझे डर इस बात का है जो हम बार-बार कहते हैं कि यह पॉलिटिकल क्लास हमारे समाज को जहाँ पे महिलाओं की, लड़कियों की कम से कम संकट के समय मदद करने की एक भावना रही है, उसको भी उन्होंने उसी पॉलिटिकल क्लास ने अपने आप में मिला लिया है।
हम्म हम्म।
ये सारे लोग जो गणेश उत्सव पे बाहर आते हैं, दुर्गा पर बाहर आते हैं, भी नवरात्र आएँगे पितृपक्ष के बाद, सारे लोग पूजा करते हुए दिखाई देंगे, लेकिन एक बच्ची जो आपके घर पे घंटी बजा रही है उसकी मदद आप नहीं करेंगे क्योंकि वो आपके लिए कोई मायने नहीं रखती।
हम्म। हम्म। आप जानते हैं सोच क्या है यहाँ पर प्रज्ञा? मुझे एक BJP के नेता ने मैसेज किया और उन्होंने लगा कि मैंने शायद वो मैसेज पढ़ा नहीं। मैंने वो पढ़ लिया था, उन्होंने तुरंत डिलीट कर दिया। उन्होंने मैसेज ये किया था कि हमने उस लड़के का जिसने इस दुष्कर्म को अंजाम दिया उसका एनकाउंटर कर दिया। सोच देखिए, इन्हें लगता है कि अपनी ज़िम्मेदारी से आप बच गए, एनकाउंटर आपने कर दिया तो आपने काम कर लिया।
बिल्कुल।
वो मीडिया जिसका कर्तव्य था कि Madhya Pradesh की कानून व्यवस्था पर सवाल उठाता, कोई डिबेट नहीं कर रहा है उस पर, कोई भी डिबेट नहीं कर रहा है। मैंने उस दिन तमाम पापा की परियों की टाइमलाइन देखे थे, तमाम लोग खामोश थे, कोई कुछ नहीं कह रहा था। और ये कहां हुआ है? एक हिंदी भाषी राज्य में हुआ है। चलिए मैं मैं न्यूज चैनल्स की टीआरपी वाली व्यवस्था को अगर मैं उसकी मजबूरियों को समझूं कि भाई ऐसे राज्य में हुआ है जहाँ लोग हिंदी नहीं समझते, मगर Madhya Pradesh चुनाव होने वाला है, आपको उस मुद्दे को उठाना चाहिए था।
जी।
कोई उस मुद्दे की चर्चा भी नहीं कर रहा है। This only shows how bent the media of this country is.
बिल्कुल अभिसार, और एक और चीज़ जो मुझे लगता है ज़रूरी है इस इस पूरे वाक्य में कि Madhya Pradesh में दो तरह की चुप्पियाँ मैं देख पा रही हूँ। एक है समाज की चुप्पी और एक उनकी चुप्पी जिनके जिनके ऊपर अत्याचार हो रहा है। हाल ही में हमने इसी साल देखा कि एक आदिवासी पुरुष पे किसी नेता ने पेशाब किया और आप ये समझिए कि दलित समाज की तरफ से ये आवाज़ आई कि भाई आप शिवराज जी हमें ये जवाब दीजिए कि वो चुपचाप क्यों सहन कर रहा था, हिला तक नहीं वहाँ से।
Hmm
और ये दूसरी तरह की चुप्पी अब यहाँ Ujjain से आ रही है कि पूरा समाज चुप है।
hmm
आखिर कोई उनको डर तो नहीं था। एक अगर उस लड़की को कपड़ा दे देते, पुलिस को फ़ोन कर देते तो उनका कुछ नहीं बिगड़ता, या कुछ बिगड़ता ये वहाँ के ही लोग जानते हैं।
hmm
ये कौन सी ताकत है जो दोनों तरह के डर फैला रही है? और ये डर ऐसा है कि इसमें कमज़ोर हमेशा पीछे पीछे और पीछे धक्का दिया जा रहा है।
hmm
ये मुझे लगता है कि इस इन दोनों तरह की चुप्पियों को समाधान politics के थ्रू ही मिलेगा। लोगों को अपने हक के लिए खड़ा होना पड़ेगा ही पड़ेगा।
अब
अभी सर मैं खाली एक चीज आपने कहा एनकाउंटर वाला, तो मुझे तुरंत याद आया हैदराबाद का एनकाउंटर।
हम्म
हैदराबाद में भी इसी तरह से एक बच्ची के साथ, एक लड़की के साथ रेप होता है, हत्या होती है और उसके बाद पुलिस दावा करती है कि उसने एनकाउंटर कर दिया दोषियों को।
हम्म
बाद में पता चलता है कि वे गलत मजदूर थे, मतलब वो आरोपी ही नहीं थे, वो कहीं से शामिल नहीं थे, लेकिन पुलिस ने वाहवाही के लिए एनकाउंटर कर दिया।
हम्म
बाद में सुप्रीम कोर्ट तक मामला पहुंचता है।
मैं मैं एक चीज यहां ऐड करता हूं, आप जानते हो, मुझे याद है जब ये घटना हुई थी हैदराबाद की, तो मैं अपने जिस स्कूल के ग्रुप में हूं, व्हाट्सएप ग्रुप में, सब वाहवाही कर रहे थे।
जी। जी जी।
और जब मैंने सवाल किया था कि क्या हमारे पास प्रमाण है, अरे बाप रे, मैं नहीं भूला हूं लोग किस तरह से मुझ पे चढ़ गए थे।
सारे लोग आप ही पे हमला करने लग गए होंगे।
हाँ, और फिर आप देखते हैं, और ऐसी ढेरों मिसालें हैं, ढेरों मिसालें ऐसी।
जी जी जी। तो मुझे लगता है कि ये जो एक मानसिकता है पॉलिटिकल क्लास की, कि आप अपनी वाहवाही के लिए आपको लगे पुलिस प्रशासन पर दोष है तो आप एनकाउंटर कर दें ताकि मामला खत्म हो, असली दोषी ना पकड़ा जाए। और यहां पर अभिसार सबसे चिंताजनक है, एक व्यक्ति, ये घटना Ujjain की है, पॉलिटिकल क्लास का देखिए और खासतौर से रूलिंग क्लास, कोई उस बच्ची के पास नहीं पहुंचता, वहां की मंत्री नहीं पहुंचती और सारे लोग ऐसे चुप हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो।
हम्म
तो ये जो एक खामोशी है, मुझे लगता है ये सबसे ज्यादा।
हम्म मैं मैं आपको बताऊं, आपने जो बोला पहुंचती नहीं। मैं यहां प्रज्ञा आपको एक और मिसाल देना चाहता हूं। आपको याद होगा कि कॉर्बेट में उसी तरह से अंकिता भंडारी की भंडारी की मौत होती है। आरोप लगता है भारतीय जनता पार्टी के एक लड़के के, एक नेता के लड़के के ऊपर, और बहुत ही शॉकिंग आरोप यह था कि उस लड़की पर दबाव बनाया जा रहा था एक बहुत बड़े नेता के साथ रात को वक्त गुजारने को लेकर।
जी।
उसके परिवार से भी कोई भाजपा का नेता मिलने नहीं पहुंचा। और जिसकी चर्चा मैं और अक्सर भाषा इससे पहले भी करते रहे, महिला पहलवान जो है वो भी तो हिंदू है ना, उनके लिए भी कोई नहीं गया। इसका अर्थ क्या हुआ? यहां मुद्दा हिंदू अस्मिता का नहीं है, यहां मुद्दा वोटों का है। यहां आपको वोट हासिल करने, आपको हिंदू अस्मिता से कोई लेना देना नहीं है, आपको सिर्फ वोट हासिल करना है और वही आपकी प्राथमिकता है।
वोट तो देखिए, ये नर्वसनेस तो भाजपा में आज के दिन Rajasthan में भी है, Madhya Pradesh में भी है, और अब हमें ये सोचना पड़ेगा कि क्या महिलाओं के त, की प्रताड़ना करना, उनका उनकी तरफ अत्याचार का भाव रखना, क्या इससे वोट मिलते हैं? ऐसी कौन सी politics है कि एक रेप विक्टिम को या एक दलित समाज से ताल्लुक रखने वाले को
मतलब कितना बदल गया है दोस्त देश प्रज्ञा।
हम्म, हम्म, हम्म।
जी।
2012-13 में जब निर्भया हुआ था तो हम कटघरे में रख रहे थे कि ऐसी कांग्रेस सरकार को जिनके नेता Rahul Gandhi उस परिवार की मदद कर रहे थे।
बिल्कुल। जी।
दिल्ली पुलिस ने रिकॉर्ड टाइम में उन अपराधियों को पकड़ा था और किसी ने उन अपराधियों के जाति को लेकर संघर्ष नहीं किया था।
बिल्कुल।
मुझे लगता है अगर आज की तारीख में निर्भया हो जाए तो कौन ठाकुर है, कौन ब्राह्मण है, कौन बनिया है, उसको लेकर यहां आंदोलन हो जाता है और निर्भया को कभी इंसाफ नहीं मिलता।
सबसे गलत बात अभिसार कि हम लोगों की एक मानसिकता बन गई है वीडियो वाली।
हम्म
अगर ये वीडियो नहीं आया तो क्या ये बात हुई नहीं?
हम्म
समाज तो देख रहा था ना, चुप क्यों था? पुलिस कॉग्निजेंस ले सकती थी, नेता भी कुछ कर सकते थे। शायद ये वही Manipur वाली बात कि आपका फायदा हो रहा है, शायद ऐसे ही वोट बटोरे जाते हैं आजकल भाजपा रूल स्टेट्स में कि जितना आप लोगों को परेशान
हम्म
और देखिए मैं, और मुझे लगता है कि एक बात और हमें जरूर बार-बार बोलनी जरूरी है कि आज की तारीख में बृजभूषण शरण सिंह
करें।
बिल्कुल।
सम्मानित सांसद हैं, जिनके खिलाफ अभी तक ऑन रिकॉर्ड माननीय प्रधानमंत्री जो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, और अभी Madhya Pradesh में, इसी Madhya Pradesh में उन्होंने जो Modi गारंटी Modi गारंटी का प्रवचन किया, उसमें एक शब्द भी नहीं बताया कि वह इस तरह के यौन आरोपियों को साइडलाइन करेंगे।
हम्म।
ये समझना बहुत जरूरी है कि जब देश की संसद में इस तरह के आरोपियों को मुहर लगती है, ओके टिक मार्क लगता है, तब देश भर के जो बलात्कारी मानसिकता वाले लोग हैं ना, वो अपने को बिल्कुल बेखौफ समझते हैं कि कुछ भी कर लेंगे, कुछ नहीं होगा।
बिल्कुल।
अंकिता भंडारी में भी न्याय नहीं हुआ और आज की तारीख में जब हम बात कर रहे हैं, महिला पहलवानों के साथ भी न्याय नहीं हुआ और इससे बड़ी विडंबना और इससे बड़ा पर्दाफाश उनके बेटी प्रेम का कुछ नहीं हो सकता।
हम्म।
खास तौर से Modi जी, आपकी हिंदू, हिंदू बेटियां, शर्म की बात है कि हमें कहना पड़ रहा है, आप कह रहे हैं कि ये सब हिंदू बेटियां हैं जिनका हम जिक्र कर रहे हैं।
हाँ। हम्म।
बिल्किस का तो हम जिक्र ही नहीं कर रहे, BilkisBano का, क्योंकि उनके बलात्कारियों को तो आपकी सरकार, आपकी सोच माला पहनाती है, मिठाई खिलाती है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया प्रज्ञा और भाषा। India Ki Baat में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।